नमस्कार आप देख रहे हैं यूपी ब्रेकिंग न्यूज जन्बत फिरोजाबाद के सीर्चा गंज थानहा छेत्र तिलियानी हत्याकांड में वांचित चल रहे दो आरोपियों को चिकिन के दौरान पुडिस ने किया गरिफतार तलासी के दौरान एक तमंचावा बाइद बरामत छेत्र अधिकारी कमलेश कुमार ने प्रेस वारताकर किया खुलासा फिरोजाबाद सेवियरो रिहान अली की रिपोर्ट ताजा खबरों के लिए सब्सक्राइब करें यूपी ब्रेकिंग न्यूज दिनांग 14-21 को ग्रामतिलियानी में एक राम कुमेश यादाव की हत्या हो गई थी सुबा 8 बजे के आसपास और उसमें चार लोग अभ्यूक्त थे चुकि ये दिन दाहारे के हत्या थी तो उनमें से एक अभ्यूक्त दीपू को पहले ही भेजा जा चुका थे ये दो व्यक्ति हैं मनोज और मुकेश मनोज जो है प्रधानपती है ये लोग कल आ रहे थे और इनको फुलिस ने चेकिंग के दौरान मैं तमन्चे के और मोट साइकल के गिरफतार किया इनी को उप्त मुकदमे में जो धारा कुंसो दो 307 का है उसमें जेल भेजा जा रहा है आगी चीजू भी है विदिकारवई क किया दिया इन